फ्रेंड्स तमे मारी चैनल पर नवा हो तो प्लीज चैनल ने सब्सक्राइब करो और लेटेस्ट वीडियो नी जहनकारी मटे बेल आइकोन पर क्लिक करो वेल्कम टू विपुलास कीचन फ्रेंड्स आज हम ड्राइफूर्ट लड्डू बनाने वाले हैं तो चलो सुरू करते हैं लड्डू के लिए मैंने 200 ग्राउंड नड को ड्राइए रोस्ट करके छिलके निकालके रेडी रखा है 200 ग्राम बादम और 200 ग्राम काजू को भी Warren रोस्ट करके रेडी रखा है Czech gather. 200 ग्राम तील को भी रोस्ट करके रेडी रखाये और सभी między सामगरी को रोस्ट करके हम लेना है और जो भी हम ड्राइफूर्ट करके, कम ज्याधा है भी कर सखते हो यार अपने पसंद के अनुश आश अमकिसार राइ फुट भी ले सकते हो ऐह अर उसको फिर हम cha finished टंडा करने केform अभी नदू बनाने के लिए मैने एक पैन में बारिक कतर के एसा गुड़ लिया और गुड़ को एसे बारिक करके ही लेना है जितनी हमारी सामगरी है, सामने हम उतना ही गुड लेंगे और गीबी में उतना ही ले रही हूँ, आप कम भी कर सकते हो अभी उसको दीरी आज़पे हमको गुड को पीगालना है गुण को जैदा हाथ देही करना है, उस बात का ध्यान रहे उसको soft ही रखना है तब भी हमारे लड़ों का टेस्ट अच्छा आएगा तो धीर ही आज पे हम गुड को पिगा लेंगे अब याप कम मिठा खाते हो तो गुड को कम भी कर सकते हो पर मैंने अभी समान मात्र में ही गुड लिया है यह बच्चों की रेसिपी है तो मैं गी भी थोड़ा ज्यादा ही ले रही हूँ आप कम कर सकती हो दिरे दिरे लगाता चलाए जाएंगे चलाते जाएंगे और गुड को पिगाल देंगे इतना हो जाए तब गेस को बंद कर देंगे और उसी में ही खिलाते जाएंगे और अच्छे से गुड को मेल्ट कर देंगे देखो गुड अच्छे से मेल्ट हो गया है और मिश्रण भी हमारा गरम है तब ही हम उसमें मसाला कर देंगे वन थर्ड कप हम गंठोडा पावडर जिसको पिपर मीट का पावडर भी बोलते हैं पिपर मूल का पावडर वो एड़ करेंगे वन थर्ड कप हम राई जिंजर पावडर एड़ करेंगे 1-3 cup काखलू जिसे गुझाती में बत्री सू बोलते हैं वो एड़ करेंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके ठंडा कर लेंगे उसमें पीपर मुलका पावडर और जो बत्री सू जो काखलू बोलते हैं वो एड़ करते तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और मेरे मसाला भी बहुत ज़्यादा किया है आप देख सकते हो तो लड़ू का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अब यह सब सामगरी ठंडी हो गई है तो हम उसमें 1-4 cup पेपी सीट का पावडर एड़ करेंगे उसको पेपावडर करके ही एड़ कर देंगे सीट का सीट को जो हमने ड्राइ रोष्ट करके रेड़ी रखा था तील को उसको भी हम फाइन करस्ट कर देंगे तील का पावडर एड़ करेंगे और आपने 3 recognize, इसमособ सब समक्री करिश्ट किया है अब बर्ले कोगए, 100g एड़ करेंगे ड्राय सब्सभाफरी हैं ए करेंगे तो जब खाने में आये गे लड्ड़ू का तेस्ट महुंट अच्छा आता है आपड़ू सकते हो फ्रैंड हमारे जो मिस्ष्ण हमने जो रफली करस्ट किया है तो इसके कारण पूरी दाने क आले हैं तो जब बखाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है अभी सब को सब अच्छे से मिक्स करके उसमें से लड्डू बना देंगे यह लड्डू बहुत अच्छे बनते हैं आप अपके घर पे जरू ट्राइ करना और मेरी चैनल को सस्क्राइब करना फ्रेंड्स तेंक यू